दोस्तों, paper_plate business में कैलकुलेशन बहुत ज़रूरी है। कैलकुलेशन अगर लोगों को समझ में आ जाए तो कोई भी इस बिज़नेस में फैल नहीं होगा। तो आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करेंगे कि इस बिज़नेस को करना है तो कैलकुलेशन कैसे करना है, कैसे हमें इस बिज़नेस में मार्जिन निकालना है, एक केजी माल में कितना बनेगा, कितना पीस पे कितना आप हमें प्रॉफिट होगा, ये सारा आज हम इस वीडियो के माध्यम से आप लोगों को बताएंगे। तो इसलिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करना। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आप लोग से कैलकुलेशन के बारे में बात करेंगे और आप लोग से कैलकुलेशन करना बहुत इजी होता है, लेकिन कैलकुलेशन को और इजी करना मुश्किल होता है। जैसे कि कैलकुलेशन तो निकाल लिए, लेकिन हमें कैलकुलेशन वैसे निकालना है जिससे कि हमें हमारा मार्जिन भी बच जाए और हमारा प्रॉफिट भी अच्छा हो और सामने वाले को भी सस्ता लगे। क्योंकि एक तो होता है कि कैलकुलेशन सिंपल सा तरीका भाषा हो गया कि हमें इतने का लाए, इतना मार्जिन रख के इतने का बेच दिए। मान लो कि दस रुपये का लाए, दो रुपये बचा के अपना बारह रुपये में हम उसे बेच दिए, वो मेरा हो गया। लेकिन वो नहीं, हमें ये करना है कि यदि हम कोई सामान, मान लो जैसे paper_plate business हम कर रहे हैं, पचास रुपये के जी चल रहा है पेपर, तो पचास लाए और हम कोशिश करें कि कम से कम मार्जिन में हम बेचें, सामने वाले को ये लगे कि कम, बहुत कम मार्जिन ये लेके अपना ये माल sale करें, लेकिन हमें हमारा मार्जिन हमें उतना मिलना चाहिए जितना हमें चाहिए। तो इस चीज़ के लिए हमें किन किन चीज़ों पर ध्यान देना होगा, स्टार्टिंग से हम आपको बताएंगे, वीडियो में लास्ट तक बने रहना। और यदि आप लोग को ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ भाई लाइक ज़रूर करना, और ये वीडियो आप कहाँ से देख रहे हो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना। तो इसमें आपको कैलकुलेशन के लिए कहाँ कहाँ पे ध्यान देना है, कौन कौन सा मार्जिन बचाना है, आज हम आपको पहले ये चीज़ बताएंगे कि कहाँ कहाँ से आपको आपको पैसे को बचाना है। उसके बाद कैलकुलेशन में आपको कैलकुलेशन करना है कि ताकि आपका अगर यदि एक एक पैसे बचता है जगह जगह पे, वो जाकर के आगे आपको कैलकुलेशन में फ़ायदा होगा। तो आपके हिसाब से कैलकुलेशन करने में आपको भी प्रॉफिट ज़्यादा हो जाएगा और सामने वाले को भी लगेगा कि मार्केट से इनका रेट कम है। मेरा जो रीज़न है मार्केट बनने का और बनाने का, मेरा यही रीज़न है कि हम जो है वो टोटल अपना कैलकुलेशन करके उतना तो हम प्रॉफिट ले ही लेते हैं जितना हमें चाहिए, लेकिन सामने वाले को भी वो चीज़ एहसास नहीं होता है कि ये महंगा ले रहे हैं या फिर ये ज़्यादा ले रहे हैं, क्योंकि मार्केट से हमेशा मेरा रेट कम होता है। तो कम क्यों होता है? क्योंकि हम बहुत ही बारीकियों से हम ध्यान देते हैं और छोटी-छोटी सी जगहों को हम वो वाला जो खाली होता है उसको हम भर के और अपना मार्जिन वहाँ से निकालते हैं। ये नहीं कि कस्टमर पे हम एक रुपये बढ़ा दिए और फिर कस्टमर ले या ना ले, हमें तो इतना प्रॉफिट चाहिए, वो नहीं। हमें अपने जो अप-, हम लोग जो भी माल मटेरियल मंगाते हैं उसमें से हम थोड़ा-थोड़ा करके मार्जिन अपना बचाते हैं। उसके बाद फिर हम कैलकुलेशन के वक्त उसको भी ऐड करके फिर अपना हम कैलकुलेशन करते हैं। तो मेरा जो है मार्केट से रेट भी सस्ता हो जाता है और मेरा प्रॉफिट भी जो है वो मेरा सेम जो हमें बचना चाहिए वो हमें बचता है। थोड़ा बहुत का उन्नीस बीस होता है तो उतना बिजनेस में नहीं देखा जाता है।
तो आज हम आप लोगों को बताएंगे और आप लोग इतना कॉपी पेन लेकर के आप बैठो, नोट करते जाना कि कहाँ कहाँ से आपको मार्जिन बचाना है, कहाँ कहाँ से आपको थोड़े थोड़े से पैसे बचाना है और फिर बचा करके आपको कैलकुलेशन के वक्त में उस पैसे को ऐड करना है कि ताकि आपका कैलकुलेशन मार्केट के हिसाब से सस्ता पड़े, आपका मटेरियल, आपका जो प्रोडक्ट बनाते हो सस्ता पड़े, ताकि मार्केट में आपका डिमांड बढ़े। क्योंकि जब तक आपका सस्ता नहीं होता है तब तक आपको डिमांड नहीं बढ़ेगा। और कैलकुलेशन ऐसा चीज़ है कि यदि आपको नहीं आता है तो आप बिज़नेस कर ही नहीं सकते, चाहे कोई सा भी बिज़नेस हो। तो उसको बिज़नेस को करने के लिए आपको पहले कैलकुलेशन को ध्यान देना है और उन छोटी-छोटी बारीकियों पे ध्यान देना है जहां से आपको पैसा बचाना है, ताकि आपको कैलकुलेशन के वक्त वो महंगा ना पड़े। अगर यदि जो आप मटेरियल खरीद रहे हो और यदि उसमें आपको महंगा पड़ रहा है तो फिर आप कैलकुलेशन कैसे कर पाओगे। तो उसको बचाने का आज हम रास्ता बताएंगे। तो चलिए पहले तो हम स्टार्ट करते हैं मटेरियल से ही कि यदि हम मटेरियल मंगवाते हैं तो मान लो कि जैसे मेरा महीने का 500 केजी का मेरा खपत है कि मेरा महीने में 500 केजी माल कट जाता है और हम क्या करते हैं कि 100 केजी, 200 केजी, 300 केजी करके माल मंगाते हैं, तो मटेरियल तो हमें आगे से सस्ता मिल ही रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी हमारे तक पहुंच के मटेरियल महंगा पड़ रहा है। सबसे बड़ा प्लस पॉइंट जो होता है कैलकुलेशन में वो यही चीज़ से होता है। लोग यहीं पे मार खाते हैं कि एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ कि आज आप मटेरियल हमसे पचास रुपये के जी ले गए और हमारे यहाँ से आपके घर जाने में 100 किलोमीटर के दायरा है, तो 100 किलोमीटर में यदि आप एक टन माल लेते हैं तो एक हज़ार रुपये खर्च होता है। एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको बता रहे हैं, आप इसको आप समझिएगा अपने ऊपर अप्लाई करके कि हम क्या बताना चाह रहे हैं। मान लो अगर आपको एक टन माल ले जाने में एक हज़ार रुपये किराया लग रहा है और 100 केजी भी माल ले जाने में या 500 केजी माल ले जाने में एक ही टन, एक ही हज़ार रुपये किराया लग रहा है, तो प्रॉफिट आपका वहाँ पे कैसे निकलेगा? जहाँ पे आपको किराया एक रुपये लगना चाहिए वहाँ पे किराया आपको दो रुपये लग रहा है। और फिर जब आप माल मंगवाओगे तो आप सोचोगे पचास रुपये के जी मेरा माल आया है और दो रुपये मेरा ट्रांसपोर्टेशन हो गया, तो वो मेरा बारह रुपये, बावन रुपये के जी हो गया। अब बावन रुपये के हिसाब से कैलकुलेशन करोगे आप तो फिर वो आपका मार्केट के हिसाब से माल जो है, प्रोडक्ट जो है महंगा हो जाएगा। फिर आप मार्केट में जाते हो तो वो उसका कोई आपको डिमांड नहीं लेगा, क्योंकि बोलेगा आपका महंगा है। और सिर्फ यही नहीं, इसी के हिसाब से हम आपको हर चीज़ का बताएंगे कि कहाँ कहाँ पे आपको मार्जिन बचा के चलना है, जिससे कि आपको बिज़नेस करने में बहुत ही आसानी होगी। और इतनी बारीकी चीज़ कोई नहीं बताता है, इस चीज़ को आप गौर करना। इस तरह का जो अंदर की बात होता है वो सिर्फ हम बताते हैं, क्योंकि हम प्रैक्टिकल करते हैं इस काम को और अच्छे तरीके से कर रहे हैं। इस वजह से मेरा आज अच्छा खासा काम भी चल रहा है और मार्केट में मेरा नाम भी है और डिमांड भी है।
तो एक तो आपका हो गया ये मटेरियल, सबसे बड़ा प्लस पॉइंट जो होता है, सबसे बड़ा जो लॉस होता है लोगों को मटेरियल खरीदने में ही होता है, उसका कैलकुलेशन करने में। उसके बाद अच्छा दूसरा हो गया बिजली का बिल, क्योंकि जब भी कैलकुलेशन करते हैं तो हम इसमें रॉ मटेरियल जोड़ते हैं, बिजली का बिल जोड़ते हैं, ट्रांसपोर्टेशन जोड़ते हैं, उसके बाद पन्नी का जोड़ते हैं, उसके बाद और भी मेंटेनेंस महीने का जो होता है वो जोड़ते हैं। तो ये सबका हम कहाँ कहाँ से कितना कितना बचेगा वो हम बताते हैं, वीडियो में बने रहना। और दूसरी बात होती है बिजली का, कि बिजली का बिल लोग जोड़ते हैं कि मेरा दिन भर चला मशीन तो मेरा इतना बिजली का बिल आ गया। उसमें भी आपको बचत करना है। कैसे बचत करना है हम ये भी बताते हैं। कैलकुलेशन तो बाद में करना, पहले कहाँ कहाँ बचत करना उसके बाद कैलकुलेशन को जोड़ना। यदि हम आठ घंटा मशीन चलाते हैं तो मेरा बिजली का बिल आठ यूनिट से दस यूनिट के बीच आता है। लगभग तो वैसे आठ ही यूनिट आता है एक मशीन पे, क्योंकि एक यूनिट घंटे का लगता है, तो आठ से दस यूनिट आता है। मैक्सिमम हम दस यूनिट लेकर चलते हैं। तो यदि मेरे पास में, हम एक फॉर एग्जांपल बता रहे हैं, आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन करना। मान लो जैसे मेरे पास में बिजली का बिल है, कमर्शियल मीटर हम लगवा रखे हैं, तो छः रुपये यूनिट है, तो दस यूनिट का मेरा साठ रुपये आ जाता है। लेकिन यदि हम इसको कंटिन्यू मशीन चलाते हैं तो मेरे पास क्या होता है कि बिजली का बचत थोड़ा सा हो जाता है, एक यूनिट लगभग बच जाता है। उसके बाद क्या होता है कि कंटिन्यू चलाने से, जैसे लोग क्या करते हैं, एक घंटा मशीन चलाए, दो घंटा मशीन चलाए, फिर मशीन बंद कर दिए, उसके बाद फिर उसको हीट किए, फिर मशीन दो घंटा चलाए, फिर बंद कर दिए, तो ऐसे में बिजली का बिल ज़्यादा लगता है। लेकिन लोग तो कैलकुलेशन वो सारा जोड़ के करते हैं कि मेरा इतना रोज़ का लग गया, तो उस चीज़ को नहीं करना है। यदि आप मशीन स्टार्ट किए हो सुबह में आठ बजे हो, नौ बजे हो, तो उसको कम से कम नौ घंटा मशीन को कंटिन्यू चलना चाहिए। यदि आपका आठ से नौ घंटा मशीन चलता है, नौ घंटा, तो दस यूनिट आता है, तो साठ रुपये कोई ज़्यादा नहीं है। लेकिन अगर नौ घंटा चला मशीन, तो अगर पंद्रह सौ भी स्पीड है घंटे का, तो आपका बहुत ज़्यादा माल निकल जाएगा। आप उसको कैलकुलेशन कर सकते हो कि नौ घंटा माल चला, मशीन चला और पंद्रह सौ के हिसाब से आपको कितना हो गया। तो ये आपको जो है नौ घंटा में साढ़े तेरह हज़ार पीस निकलता है। और यदि दो हज़ार का घंटे का निकल रहा है तो दो हज़ार में नौ घंटा में सीधा सीधा अठारह हज़ार पीस निकलता है। तो हम लोग तो अठारह हज़ार पीस लेकर के चलते हैं। तो अठारह हज़ार पीस का कैलकुलेशन करते हैं या नौ यूनिट लगता है, तो उसमें जो है मेरा कॉस्ट कम हो जाता है, बिजली का बिल कम लगा तो हम उसमें कॉस्ट कम जोड़ेंगे। लेकिन लोगों का क्या होता है कि दिन भर में पाँच हज़ार, छः हज़ार, दस हज़ार माल निकालते निकालते में दस यूनिट बिल लग जाता है, उसमें उनका कॉस्ट महंगा पड़ जाता है। तो फिर वो जब वो बिजली का जोड़ते हैं तो वहाँ भी उनको एक्स्ट्रा पैसा लगता है, तो इस वजह से उनका कॉस्ट और महंगा हो जाता है।
ये दो चीज़ हम आपको बता दिए। तीसरा चीज़ आपको है, जैसे कि यदि आप पन्नी वगैरह मंगाते हो, पन्नी पैकिंग वाला, तो वो भी लोग मंगवाते हैं एक के जी, दो के जी, आध के जी। तो वैसे में क्या होता है कि वो पन्नी जो है थोड़ा सा महंगा आता है, क्योंकि यदि आप एक्स्ट्रा सारा आइटम मिला करके अगर आप एक बोरा दो बोरा मंगवाते हो तो उसमें आपको बचत होता है। अब ये हम आपको इसलिए बता रहे हैं कि ताकि आपको कैलकुलेशन करने में आसानी हो। अब इस वीडियो को देखिए, बहुत लोग नेगेटिव कमेंट करेंगे कि जिसके पास पैसा नहीं हो कहाँ से दो बोरा मंगाएंगे, तो भाई मत मंगवाओ। लेकिन मैं जो हूँ आपको रियल बात बता रहा हूँ और वो अंदर की बात बता रहा हूँ जो कि आपको कोई नहीं बताता है। अगर आप एक्स्ट्रा पैसा लगा के चलते हो तो ही आप बिज़नेस में सक्सेस हो पाओगे, वरना बिज़नेस में सक्सेस होने के लिए आपको काफ़ी टाइम लग जाएंगे। ये ऐसा नहीं कि आप नहीं होगे, होगे, लेकिन काफ़ी टाइम लग जाएगा आपको उस बिज़नेस को ग्रो करने में। और यदि इन इन सारी जो बारीकियों हैं, छोटी छोटी जो पॉइंट है, यदि आप इन सब चीज़ को लेकर के चलते हो तो आपको बहुत जल्द आप बिज़नेस में सक्सेस हो सकते हो। क्योंकि जब आपका मार्जिन कम होगा, जब आपका प्रोडक्ट का रेट कम होगा और आपका मार्जिन ज़्यादा होगा तो आपका सेल भी बढ़ेगा, आपको प्रॉफिट भी बढ़ेगा। तो इस तरह से आप काम जल्दी कर सकते हो और आपका काम भी जल्दी ग्रो होगा। और फिर आपको भी समझ में आएगा कि paper_plate business करके कितना लोग आगे बढ़ रहे हैं, और बढ़ रहे हैं ज़्यादातर वही लोग जो इन सारी चीज़ों को ध्यान में लेके चल रहे हैं और उसको बचत करके चल रहे हैं। उसके बाद अभी क्या कर रहे हैं, बहुत लोग जो इसका वेस्टेज निकलता है, रद्दी जो निकलता है, वो लोग जला के ठंडी में हाथ पांव सेक लेते हैं। भाई ये भी लॉस है। यदि आप इसका कैलकुले बचत करते हो तो कैलकुलेशन के वक्त आपका बिजली का बिल जो आप जोड़ते हो वो उसका पैसा आपको रद्दी से निकल जाएगा। तो इस तरह से आप जोड़ जोड़ के छोटी छोटी चीज़ों को पकड़ के अगर आप चलते हो तो बहुत ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा। उसके बाद लोग महीने का मशीन का भी मेंटेनेंस जोड़ लेते हैं कि दो चार हज़ार लग गया, लेकिन यदि आप समय से मशीन को चलाते हो, सही से चलाते हो, अच्छे से ध्यान देकर चलाते हो, टाइम टाइम पे उसमें तेल मोबिल डालते हो, तो मशीन भी मेंटेनेंस करेंगे। मशीन जो है कोई मेंटेनेंस है नहीं है उसमें। उसमें हम लोग को इतना साल से हम लोग मशीन चला रहे हैं, आज तक सिर्फ और सिर्फ उसमें चेंज क्या होता है, साल छः महीने में बैरिंग चेंज हो गया, साल छः महीने में आपका बेल्ट जो है वो चेंज हो गया, तो वो कोई बड़ा इशू नहीं है। दो हज़ार अगर महीना में छः महीना में अगर दो हज़ार रुपये खर्च हो रहा है मशीन पे तो कोई दिक्कत नहीं है, तो वो बहुत आराम से चलता है। तो ये सारी चीज़ों को अगर आप मिला करके चलते हो और सबको कैलकुलेशन में लेते हो तो आपको काम करने में बहुत आसानी होगा और उसके बाद आपको कैलकुलेशन के वक्त भी बहुत ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। अभी अब अगर यदि हम आपको कैलकुलेशन बताते हैं इसमें सबको जोड़ के तो बहुत वीडियो लंबा हो जाएगा। हम आपको नेक्स्ट वीडियो आपको बहुत जल्द देंगे जिसमें आपको बताएं एक केजी माल में कितना पीस निकलेगा और एक केजी बनाने में आपको कितना खर्च आएगा और कितना आपको प्रॉफिट होगा। ये सारी जानकारी हम आपको नेक्स्ट वीडियो में देंगे जो कि बहुत जल्द आप लोग को मिलने वाला है। वीडियो आधा वो भी बन चुका है, लेकिन मेरे पास समय नहीं हो रहा, इसलिए एडिटिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए हम आपको उसका भी वीडियो बहुत जल्द देंगे।